Hey guys, welcome to Chanda Glam Beauty. आज मैं आप लोगों के लिए green tea और एप्पल साइडर विनेगर का टोनर बनाऊंगी, hair toner, जो कि अगर आप बालों पे अप्लाई करते हो ना तो आपके बाल लंबे होंगे, शाइन बहुत ज़्यादा आ जाएगी, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, जो चावल जो होते हैं ना उसको आपको कुक करना है। जो प्लेन वाटर होता है आप उसमें भी बना सकते हो। पानी को गर्म कर लीजिए और तब उसमें आपको green tea डालना है। लेकिन यहाँ पे मैंने चावल का पानी लिया है, इसको 50% तक कुक करना है। अगर आप इसे ज़्यादा कुक करोगे ना तो वो मांड का फॉर्म बन जाएगा, जो पानी जो होता है वो थिक हो जाएगा, तो वो स्प्रे बॉटल में नहीं निकल पाएगा, ईजिली वो लग नहीं पाएगा। इसलिए आपको 50% ही कुक करना है। चावल की मैं बात करूँ ना तो जो चावल का पानी होता है ना उससे बाल बहुत जल्दी लंबे होते हैं और धीरे धीरे बालों को स्ट्रेट भी कर देता है और सिल्की बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पे मैंने ये चावल का पानी लिया है। जब 50% जब कुक हो जाएगा तो इसको हम निकाल लेंगे, छान लेंगे इस पानी को। जब चावल का पानी आप निकालोगे ना तो वो गर्म होना चाहिए, तब उसके अंदर आपको green tea ऐड करनी है। अगर आपको चावल का पानी चाहिए ना और अगर आप चावल नहीं बनता आपके घर में तो ओवरनाइट आप रख भी सकते हो चावल को पानी में और अगले दिन उसका पानी है ना वो आप गर्म कर लीजिए green tea डाल के। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जब ये कुक हो गया है आधा तो मैं इसका पानी अलग कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने 200 एम एल या 250 एम एल के करीब बनाया था। और अब green tea हमें लेना है, यहाँ पे भर के एक चम्मच मैंने green tea का इसके अंदर मैंने ऐड किया है। Green tea में ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं ना कि अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है ना तो उसको भी ये कंट्रोल कर देता है, बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये। अब इसको मैं ढक के रहने दूंगी एक आध घंटे के लिए, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा ना, green tea को आप जितनी देर छोड़ोगे ना वो उतनी ज़्यादा हार्ड हो जाएगी, आपके बालों के लिए अच्छी रहेगी। तो आप देख सकते हो कि मैंने इसको green tea को इसमें मिक्स कर लिया है। और अब एप्पल साइडर विनेगर लेना है। जब ये ठंडा हो जाएगा ना अच्छे तरीके से, जब green tea का कलर इसमें आ जाएगा, तो यहाँ पे मैंने 50 एम एल के करीब, सॉरी 15 एम एल दो ढक्कन मैंने इसमें डाले थे। जो छोटी जो कैप होती है ना उससे मैंने दो ढक्कन इसमें डाले थे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हो कि green tea का ये मैंने अलग कर लिया है। Green tea के जो लीव्स होते हैं उसको आपको अलग कर लेना है। उसके बाद आपको स्प्रे बॉटल में उसको रख लेना है। तो यहाँ पे दो बॉटल मेरी बन गई थी और बच भी गया था। और ये जो आप वेस्ट जो देख रहे हो ना, इसका हम स्क्रब बनाएंगे और आप इससे हेयर पैक भी बना सकते हो। आप अपने बालों पे अप्लाई कर लीजिए या फिर फेस पे अप्लाई कर लीजिए। देख सकते हो कि दो बॉटल मेरी बन के रेडी हो गई है hair toner की। और ये जो टोनर है ना उसको आप बालों पे भी अप्लाई कर सकते हो और फेस के ऊपर भी एज ए टोनर आप अप्लाई कर सकते हो। आपको क्या करना है, आपको मॉर्निंग में और इवनिंग में, सुबह शाम आपको स्कैल्प पे इसे लगाना है। आप चाहो तो इससे बाल पे भी लगा सकते हो। और आप एक ही बार में देखोगे कि है ना आपके बाल कितने अच्छे हो गए हैं। जब ये ड्राई हो जाएगा ना आपके बालों में तो आपको लगेगा कि चिपक से रहे, क्योंकि हमने चावल का पानी डाला है ना इसके अंदर, तो थोड़े से आपके बाल लगेंगे चिपके चिपके लग रहे हैं, लेकिन आप कंघा करोगे ना तो आपके एक भी बाल नहीं गिरेंगे, ईजिली उनमें कॉम हो जाती है बालों में। आपको यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा कि किस तरीके का टोनर है, बालों पे कैसा इफेक्ट है। और ये जो वेस्ट जो बच गया था ना, इसके अंदर हम यही टोनर मिक्स करेंगे और आप स्क्रब कर सकते हो। बिल्कुल हल्के हाथों से मैंने चेहरे पे अपने स्क्रब किया था और हाथों पे भी, और मेरा जो चेहरा है जो हाथ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए थे। ये जो स्क्रब जो किया था ना, इससे आपकी स्किन जो है वो लाइटन भी होगी। गाइस मैं आपके लिए ये जो टोनर है ना और वो जो अमरूद का जो हमने टॉनिक बनाया था ना, उन दोनों को मिक्स करके मैंने एक हेयर पैक भी बालों पे अप्लाई किया जो जिसका इफ़ेक्ट बहुत अच्छा है। तो उसकी वीडियो आपको नेक्स्ट video में आपको वो देखने को मिलेगा। तो आप वो हेयर पैक वाली वीडियो ज़रूर देखना, उससे भी बाल बहुत ज़्यादा सिल्की हो जाएंगे। और खाली प्लेन वाटर से मैंने वॉश किया था अपने बालों को, तो भी मेरे बाल बहुत ही अच्छे लग रहे थे। ये नहीं लग रहा था कि मैंने बालों में तेल लगाया हुआ है। अच्छा, स्क्रब करने के बाद ये जो टोनर था ना, इसे मैंने फेस पे अप्लाई कर लिया था और आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लगेगा। और इसमें जब हमने एप्पल साइडर विनेगर जो डाला है ना, अगर आपके पिगमेंटेशन है, कहीं झाई आई, तो वो भी ये धीरे धीरे ख़त्म कर देगा। तो आप इसे दोनों जगह अप्लाई कर सकते हो। फेस पे अप्लाई करोगे तो आपकी स्किन को टाइट करने में हेल्प करेगा। तो thank you for watching my video guys. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। और ये टोनर बनाए मुझे आप ज़रूर बताएं।